लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइटिन को प्रेस करें कवी वर्मा और सर जूडा के इस जायदात के केस में आज जो काखजात और सुबूत रवी वर्मा ने पेश किये उन से साफ जाहर है के उटी कमांड की सारी जायदात के असली मालिक और हखदार रवी वर्मा के स्वर्ग वासी पिताश शांता परशाद वर्मा थे जिन्होंने सर जूडा को विश्वास और दोस्ती की खातिर अपना भागीदार बनाया लेकिन उनके मरने के बाद अब सर जूडा उनके बेसाहरा परिवार और लड़के से सारी जायदा धड़प लेना चाहते हैं इसलिए कानून का यही फैसला है के ये शांता परशाद की उटी कमन वाली सारी टी स्टेट, टी फैक्ट्री और महल रवी वर्मा को मिलना चाहिए, सर जूडा को नहीं हम लोग यह स्जीत गए कामणी पांच जैन्यूरी उनीच सव उनसर आज सरजूडा केस हार गए और इसके सिम्हेदार शुफाप है श्री पीपी रॉय हिंदुस्तान के सबसे बड़े मशूर वकील लेकिन सर ना जाने उस चोगरे ने कहां से असली कागजात अदालत में पेश कर दी और सारा केस उल्टा कर दिया और अब सर जूडा तुम्हें उल्टा करने की सोच रहे है लेकिन सर हम सुप्रीम कोट तक जाएंगे उपर वाले ने सर जूडा को जबान नहीं दी लेकिन अकल जरूर दी है सुप्रीम कोट में कोई दूसरा वकील होगा श्री पीपी रॉय तुम नहीं होगे आउ आउ कामिनी आउ श्रानजीत सर जूड़ा कहते हैं सुना तुमारी बेहन से रभी वर मा इश्च करता है क्या यू ठीक है ? मेरी बेहन का इश्च तो कहिएं से है लेकिन ये लड़का तो पैसे वाला है सरकार तो तुम और तुमारी बहन दोनों पैसेवाले बन सकते हो वो कैसे अगर आज जैनुरी तक तुम रवी वर्मा से शादी करके मिसिस रवी वर्मा बन जाओ और ग्यारा जैनुरी तक तुम विद्वा बन जाओ यानि कि रवी वर्मा और 12 जन्वरी तक वो वसियत के सारे काख़ाद हमारे हवाले कर दो तो 15 जन्वरी तक हम तुम्हें उटी की माहरानी बना देंगे लेकिन जाजाद का असले माहरानी कौन होगा सर जूड़ा रहेंगे तुम्हें 25,000 रुपे महिना और वो उटी वाला महल भी तुम्हारे नाम कर दिया जाएगा लेकिन अगर नौकरानी से रानी बनने के बाद तुम्हारी नियत बदली तो तुम्हारा भी वही हाल होगा जो इस काले कोट वाले का हुगा मेरा अद्वान्स मुबारक हो जीजाची अरे भाई देखते क्या हो फोटो खेंचो जलो जल्दी करो अरे खेंचो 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 कमओन वन बोर कमओन आपका बेटा जीत गया है लेकिन आपने मुझे असली मुबारक बात दी नहीं ये सजावर्त ये तयारिया आपने देखी नहीं मैं समझा नहीं रानी मा अंकल मैं बताती हूँ भाईया ने बामे में शादी कर ली और भाभी को लेकि यहां आ रहे हैं इसलिए मा बहुत खुश है शादी कर ली है सत्नाम जी जमाना तेजी से आगे बढ़ रहा है बाबाब की जिंदेगी का मतलब है बच्चों की खुश्या है शर्मा जी रवी के लिए स्टेशन की गाड़ी भीजिये है ना देजिये है रानी मा तेकिन रवी बाबु ने जीप में अकिल्या ने का फैसला किया है पुछता ऐशा क्योंक है तुम समझोगी नहीं मा ये भाईय है ना बहुत चलाक है बस भाबी को स्टेट दिखाते वे अपना रॉब जमाते वे चले आ रहे होंगे कामनी जानती है जो धुने ना मुझे बहुत पसंद है लगता है रेडियो वालों को भी ख़बर हो गई है कि हम अपनी धुलन को घर ले जा रहे हैं हा थांकियो रेडियो वाला साब थांकियो बरी माच है में है कि झाला साब थांकियो रांकियो भारोस से गाया जारा रहे मेंगे है मत्रतIT रहे है जचरश है लेगैना को ना त हुआ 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 है कामनी ये हमरी टी पक्तूरी बर्माजी एस्टे है रॉबर्ट वायू और रॉबर्ट क्या हुआ है क्या हुआ क्या हुआ आपकी जीप ने जवाब दे दिया जिन्हीं मैडम दरशल हमारे जीप ने हमको मौका दिया है थोड़ा सा रूमैंस करने का आपकी नहीं घर अरे बाप्रे हाँ आज तो मा खूब चिलाएगी बस उसका बेटा कहीं अकिला निकल जाए तो शहर के सारे टेलोफोन और वायलेस हिला कर रख देती है अरे राडिटर में तो पानी नहीं है ठीक है मैं कहीं से लेकर आता हूं I'll just be back darling कुछ भी को darling बीवी का प्यार बीवी कहीं रहता है बहुत गुद्गुदी रहती है मा का प्यार भी अच्छा होता है लेकिन ज्यादा प्यार होने से कभी-कभी प्रॉब्लम बन जाता है Too much love you see अभी घर जाएंगे तो देख लेना कैसे तुम्हें अपनी आखों में बिठाती है बहु यहां बैठो बहां बैठो बहु पंखे के नीचे बैठो अरे बहु को जुकाम हो गया अंग्रेजी डॉक्टर लेया लेकिन उससे क्या मालूम आजकल की बहुएं ज्यादा चूचा पसंद नहीं करती काम नहीं मेरी मा बहुत अच्छी है घर जाती है उसके पैर चूलेना इंप्रेस करदना लेकिन तुम्हे पैर चूना आता है तुम्हे तुम जैसी अंग्रेजी लड़कियों में साथ यही प्रॉब्लम देखो मैं कैसे चूता हूं ऐसे चूना देखो इस तरह से चुकर कहना मा मुझे आशिरवाद दो मा फिर वो कहेगी बहुत वुकि रहो तुआगमटी पही रहो आज यह क्या कर रही हो तुम कामने सुम कामनी से चीपटबर चला रही हो सथाइं कामने नए सथाइं आज क्यों आप ज़िए नहीं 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 आइसा नहीं हो सकता इतना बढ़ा नहीं हो सकता तुम्हे छोड़कर नहीं जा सकता तु ही मुझछ से वादा किया था, कि तु वापस आएगा, लेकिन इस तर नहीं मैया, मैया अरे मेरा इकलोता जवन बेटा मेरा भोती जेसा लाल मैं तुझे नहीं जाने दूगी मैं तेरे साथ चलूगी, तेरी माँ तेरे साथ चली व्याया, मात तिने साथ है, छोड़ो, छोड़ो, छोड़ो मुझे, छोड़ो मुझे, मुझे इसके साथ जाना है मुझे इससे पूछना है, इस मा से जिसने मेरा जवान बेटा मुझे चीछलिया खलेजा फटने ही गए तेरा, इससे मरते हुए देखकर अगर तू मा है, तो मैं भी मा हूँ मैं भी मा हूं देखते हूं तू कैसे बेटा वापस नहीं देती तूजे मेरा बेटा वापस लोड़ाना होगा इस जगह, इस खर में, मेरे पास उसको अपना वादा पुरा करना होगा उसे अपनी मा की दूट का कर्श चुका ना होगा इस संसार में कितनी बार आए कितने जनम लिए कितने रूप धारे कहते हैं इंसान की मरते वक्त वो इच्छा अगर अधूरी रह जाए या किसी को वो याद करे तो उसकी पूर्ती अगले जनम में अवश्य होती है ऐसी ही कहानी है हमारे दोस्रा विवर्मा की जिसने मा के प्रताब से एक बार फिर जनम लिया किसी और जगे किसी और रूप में मौन्टी के नाम से किसी और जीए याद कि अर विवर्मा की जाए टका से लालाला ना हो मुचिबत ना हो मुचि बता नो तार थार एडेटा एडेटार एडेटा एडेटा ए लेंगी ऐैंगा ए चार एडेटा एडेटार कि दो नजीब चहर हो नजीब चांप。 अजीब चांप आलाव टार! प्रेंदे का, प्यार देका, यार देकी, यार देका प्रेंदे का, प्यार देका, यार देकी, यार देका दिल के आर पार देका, ये सारा संसार देका ऊपर नीचे अंदर बाहर दूर पास मौसम है एक गैसा पैसा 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 यंधार से हो, मुझी बख्चे क्ना हो मुझी बख्चा, मुझी बख्चा, मुझी बख्चा, मुझी बख्चा इसाओर नवाज कि अ से भड रपर गा sûndर हत boundary ला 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 ले ला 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 3, 4, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 2, uh, 3, 4, 1, 1, plus 9 6 7 8 9 साथ, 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 साथ! एक मिनेच, प्लीज, एक मिनेच.. एक मिनेच, फ्लीज, इस पे भी? एक मिनेच, यह रेलवे टिकेट है, हुजूर, एक मिनेच इधर भी? वह? त्याल? शुकर है मेरे लाल, अपने पुराने ट्रेन वाले दोस्त को तो पैछाना तुमने आज तो कमाल हो गया, bigger than the biggest hit आखिर उसको बनाने वाला कौन है, I am the maker, Monty को star किसने बना रहा है आप, Mr. G. G. O.B. Roy Thank you, Monty private parties में गाना नहीं गाएगा, यह मेरा उसका strict contract है मैं हजारों के लिए लाखों नहीं गाएगा Sir, लेकिन, लेकिन वेकिन कुछ है I am the maker, अगर Monty Vanga न गाएगा, तो उसे लाखों का हरचाना और इस carrier से हमेशा के लिए रुखसद लेनी पड़ेगी दिल्ली में डॉक्ट्री का कोस पूरा किया, और Bombay hospital नौकरी डूनने चलाया पदा लगा तेरा शो है, तो आ गया, लेकिन मुझे डर लग रहा था वर्सों के बाद तु मुझे पच्छानेगा की नहीं अब आप अपनी बगबग बंद कीजियो, मेरे साथ सीधा घर चलिए हाँ जोजफ, ममी है अच्छा उनसे कहना मेरा एक पुराना जिगरीदोस घर साथ आ रहा है हम लोग साथ ही खाना खाएंगे, एवन खाना नहीं चाहिए ममी अब तू तो कहता थे तेरे माबाप ही नहीं इस पैसों के साथ ममी डेडी कहां से पड़ा हो गए अब तू तो जानता है डेयाल अनाथ बिखारी के तरह ट्रेन में गाया करता था हाँ, अखवाने आवाज तुदी थी उस आवाज को लाखों लोगों तक पहुचाने के लिए एक फरिष्टा भी भेज़ दिया फरिष्टा? जी एक रईस बिजनसमैन है मिस्टर जीजी अबरोय उन्ही के साथ घर में रहता हूं उन्ही को माबाब समझता हूं तु घर तो साथ चल तुझे पता चलेगा मैं कितना तक्दीर बाला हूं एक्चुली आयम दी मेकर स्टार मेकर अबरोय लेकिन मिस्टर अबरोय तुम्हे उससे फाइदा भी तो हुआ है स्टार मेकर अबरोय आयम दी मेकर लो मॉंटी भी आगया पूछ रहे इससे डाडी यह मेरे दोस्त है डॉक्टर दयाल दोस्ते डाडी अनाज पच्छा अगर प्यार से मुझे डाडी कहता है तो इसे भी बुरा ही क्या है मॉंटी बेठा यह है मेरे लंडन से आएवे दोस्त अरे आप लोग यह बाते करते रहेंगे या चलेंगे भी देखिए क्या ताइम हो रहा है अरे मॉंटी मिस्टर परेया को डीनर के लिए हम ताज ले जा रहे है यह से लिए लेस्ट को अरे यार वो मेरे डैडी है ना वो हमेशा बिजनस में रहते है यार वो लाखो लोगों का मैं लेकिन मेरा कोई नहीं तॉलर्ट शौरत भगवान ने सब मुछ दिया है मुझे लेकिन मा का प्यार क्या होता है यह तो बस सुनता हूँ महसूस करता हूँ और मायूस हो जाता हूँ ना जाने क्यों मुझे मा की कमी हमेशा महसूस होती है दयाल मेरे पास मा होती ना तो मैं उसे इतना प्यार करता इतना प्यार करता के बस मॉन्टी यह तू इतना वड़ा स्टार हो के रोता है है तेरी कमी में फूरी नहीं कर सकता दोस्त लेकिन मेरे काम तु कर सकता है क्या मेरे बॉस है न डॉक्टर डैनियल उनक्या पार्टी है तुझे आना पड़ेगा किस लिए या तु लुटा बड़ा स्टार है तु आएगा तो अपना भाव बढ़ेगा अपनी नौकरी का सवाल है आउंगा आएगा ना लेकिन कहां टेन मडाइलें रोट साड़े शेवजे लगता है बॉंबे में ने ने आये लेकिन मेरे दोस ने मुझे साड़े शेवजे का टाइम दिया था ठीक है लेकिन बंबे में बड़े लोग की पार्टी नौ या साड़े नौ से पहले कभी शुरू हुई है डॉक्टर डैनिल साब है गर में हाँ है तो सही घरी में लेकिन उपर सोय हुए है वो भी साड़े आठ ये नौ से पहले नीचे तो उतरेंगे ने चापनी लाओं ने थांक यू मैं वह वाँ प्यानों के पास बैठ सकता हूं हाँ हाँ जरूर बढ़ जाए आए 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 थांक ये जॉजएप जी विलास से सब साब क्या की नहीं तीने बिटिया कर रही है ओ हो जब से आई ये काम में लगी हुई है क्या देख्रयू बिटि मैं देख रही हूं ये बाजा बजता कैसे है और वो बजाता कैसे है चलो हम अपने काम करें आओ मैं आपसे कह रहा हूं मेरा नाम ये नहीं जोजब साबको एक लास पानी मारो मारो नहीं मरो ये फूल बहुत अच्छे है ना ये फूल को लाप के हैं शायद क्यों नहीं केंदे के होंगे आपको भी मारव नहीं मालूम है बनावती है यहाँ फूल भी है और ब्लडी फूल भी We want song We want Monty We want Monty We want Monty We want Monty Monty you have to sing Monty you have to sing सुनिये मेरे बाप सुनिये आप लोग सुनते क्यों नहीं Mr. Oberoi के agreement के मुताबक Monty किसी प्राइवेट पार्टी में नहीं गा सकता अगर वह गाएगा तो उसे लाग हो रुपे का हरजाना देना पड़ेगा और अपने करियर से हाथ दोना पड़ेगा ठीक है नहीं बिल्कुल ठीक है प्लीस ठीक है प्लीस ठीक है प्लीस ठीक है आपके लिए मेन अपने सारे फ्रेंस लोगों को बलाया आप ता आपको गान ही पड़ेगा पापा बोलो ना मिस्टर अबरॉव मेरे दोस्त हैं मैंने उन्हें भी इस पार्टी में बलाया है कहो तो उन्हें भी फोन करते ता याए अंखल प्लीस आप मुझे शर्मिना मत कीजिये प्लीस आइम हल्पलस नहीं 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 एक लाइनी से मैंने आपके लिए कितने सारे मुझेशन बलाएं अरे आप लोग समझते क्यों नहीं Monty is a star, he is a star मेरे दोस्त भी है, sir Dr. Dayal Dr. Daniel or Dr. Dayal की खातिर अगर आप कहें तो मैं आपके कोई साज बजा कर सुना सकता हूं ये, हो जाए, हो जाए अर्ज कर दो सुना सुना आपके आपके लोग सारे आपके लोग साजा दर्दे दिल दर्दे जीगर दिल में जगाया आपने दर्दे दिल दर्दे जीगर दिल में जगाया आपने पहले तो मैं शाइर था पहले तो मैं शाइर था आशिक बनाया आपने दर्दे दिल, दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने दर्दे दिल, दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने है कर दो झाल! गुझ रो! गॉाल! आपकी मद्धोश नजरें कर रहे हैं शारी आपकी मद्धोश नजरें कर रहे हैं शारी ये घजल मेरी नहीं ये घजल है आपकी मैंने तो पस वो लिखा जो कुछ लिखाया आपने दर्दे दिल, दर्दे जिगर, दिल में जगाया आपने दर्दे दिल, दर्दे जिगर, दिल में जगाया आपने मैं आप जिल में आपने आपने में जगाया आपने चाहत आपने आपने हुआ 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 कब कहां सब को गई जितनी बिठी परठाईयां उठ गई यारों की महपिल हो गई तनहायां कब कहां सब को गई जितनी बिठी परठाईयां उठ गई यारों की महपिल हो गई तनहायां क्या किया शायद कोई परदा गिराया आपने दर्दे दिल दर्दे ऐकर दिल में जगाया आपने दर्दे दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने गाइन और थोड़ी देर में बस हम जुदा हो जाएंगे और थोड़ी देर में बस हम जुदा हो जाएंगे आपको जून जूनगा कैसे रास देखो जाएंगे नाम तक भी तो नहीं अपना बसाया आपने दर्दे दिल दर्दे जिगर दे में जगाया आपने पहले तो मैं शायर था आशिक बनाया आपने दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने लाला, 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 लाला कि याना गवाने के लिए दुनिया की सारी हस्तिया परश्थ होगी लेकिन एक लड़की के हांखों ने आवाद और गदल निकाल दी वट रेडियो एक्टिविटी यार इस रेडियो एक्टिविटी ने वाकई अपनी इहालत बुरी कर दी है, यार, मैं रेडार लगा के देख रहा था, जंदा आया, चान निखे की, वो गयब हो गई कॉन है, कहां से आया, इसका कुछ तो पता लगाओ द्याल अमा एयर, किचिन से आय और किचिन में ही गई, मतलब इसका मीनु काट किचिन में ही मिलेगा, मैं अब ही पता लगाता हूं, अब यो बेटू, क्या है, कामल के जाना तुने पी रखे, यार हुआ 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 कि अज़ी नियुक्त क्या इस्कुल मेज़ प्लीज प्रहविट पाट इक वन मिनिट है क्या थी आप उस लड़की को भूल जाए ना के नौकरानी ना मारानी वो उटी से अपने स्कूल के टूर के साथ बंबई देखने आई थी आई थी? यहां का जो बावर्ची है फ्रांसिस वो उसके गाउ का रहने वाला है वो उसे मिलने गया तो बंबई के घड़कीली पाटी दिखाने के लिए दो चार गंटे के लिए आल ले आया अब वह रात के साड़े गाड़ी से जा रही है जा के रही आप तक कुनी गलभी गई होगी इसलिए आप इसे एक खुबसूरत ड्रीम सीकॉन समझके भूल जाएए और मुर्गी की टांक हाईए तुम इस तरह मेरी बेज़िती नहीं कर सकते है मैंने आपकी कोई बेज़िती नहीं किये डैड़ी टॉंट कऊल मी डैड़ी जिआज रुखो तुम मेरे बेटे नहीं हो एक एंप्लाइः हो under contract a strict contract मेरा पैसा मेरा पैसा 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 पैसे की जरूरत आपको है डैड़ी मुझे नहीं कहीं ऐसा नहों कि आपकी सक्ति और नफरत से मॉंटी आपके पैसे और स्टेक कॉंट्रा को छोड़कर किसी और दुनिया में चला जाया क्या हुआ पैसे का सवाल है मैंने कुछ क्या दिया तुम समझा प्यार से हाँ हाँ हलो हलो जुली अच्छा तो मॉंटी जनब अपने चाहने वालों से चुपकर यहां बैठे वे अपने चाहने वालों के लिए चार दिनों से गीत लिखने की कोशिश में हूँ सब मग भोली नहीं मिलते लेकिन उस दुन हमारी पाटी में आपने तो बस कमाल ही कर दिया क्या गाना गाया था कि देखे ना उस दिन पाटी के फोटोग्राफ यह देखे मेरी सारी साहलिया आपकी इतनी तारीफ कर रही थी कि बस कह रहे थी जुली अगर तुम मॉंटी को इंस्पायर ना करती तो शायद वो इतना चाहना कभी नहीं का सकता आखिर बोल लिखने और गाने के लिए कोई ना कोई इंस्पिरेशन तो चाहिए ना आपने ठीक आजुले यू समझो के मुझे अपनी इंस्पिरेशन मिल गई आपने के भ्षण कोई इंस्पिरेशन मिल अ इंस्पिरेशन तुम या कि अपन्त कर दो कि ग़ीर संगर मिल आपने के पका得 इंस्पिरेव जाग मिल विरी threads तुमने कभी किसी से प्यार किया, कभी किसी को दिल दिया, मैंने भी दिया लाला, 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 मेरे उमर के नो जवानों लाला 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 दिल न लगाना ओ दिवानों ये मेरी उमर के नौजवानों दिल न लगाना ओ दिवानों मैंने प्यार करके चैन खोया नीद खोई अर जूट तो कहते नहीं है कहते नहीं है लोग कोई ए प्यार से बढ़कर नहीं है बढ़कर नहीं है रोग कोई चलता नहीं है दिल दे के यारो इस दिल पे जोर कोई इस रोग का नहीं है इलाज दुनिया में और कोई तो गाओ ओम शांति ओम शांति शांति ओम ओम शांति ओम शांति शांति ओम ओम शांति ओम शांति ओम शांति शांति ओम ओम शांति ओम शांति ओम शांति शांति ओम हुआ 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 है मैंने किसी को दिल देखे कर ली रापे खराब देखो आया नहीं अभी तक उधर से कोई जवाब देखो वो ना कहेंगे तो खुद कशी भी कर जाओंगा मैं यारो वो आप कहेंगे तो खुद कशी भी कर जाओंगा मैं यारो वो हाँ कहेंगे तो भी खुशी से मर जाओंगा मैं यारो तका ओओंさんतियों Shanti Shanti Shanti生 ओम शांतियों, शांतियों जांतियों शांतियों जो छुप गया है पहली नजर का पहला सलाम लेकर हर एक सांस लेता हूँ अब मैं उसका ही नाम लेकर मेरे हजारों दीवाने अमने खुद बन गया दिवाना ये वक्त तुम पे आ जाए प्यार में तो ये गीत गाना जांतियों जांतियों झांतियों शांतियों झांतियों झांतियों ओन श्चिए ओनिज गमुँं संदिए ओन अचिएков लिए जगरी कि बजयां वी गला प्रृमुँझाज ओन आखियो ओनिज ओन अचिए लिए Hey अचिए चम्यो ओनिज वह लिए ओन्जंदी और्म ओन्जंदी और्म यो ओन्जंदी और्म कर दो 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 कर host लाद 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 कि अव़ाया कि बड़ कि अख़ीच उन्हें फिस्कार बड़ाया कि अवार कि अवार दो अवार एंक पालर खेडिया कार कि अवड़ा और वीजड़ा कि अवार फिर खोग्वार झाल झाल कि येस, येस मॉंटी, मॉंटी याद करो, याद करो क्या तुम उसा औरत को पहचानते हो जो जीप चला रही थी, नहीं, उस लड़के को जिसका वो खून कर रही थी, बिलकुल नहीं, ऐसा हाथसा कभी किसी फिल्म में देखा होगा, कभी नहीं, कभी किसी ने कोई कहानी सुनाई होगी, नहीं, कोई पञ्यास, कोई नॉवल, नहीं, खवाब में भी कभी नहीं, तो फिर तुम्हाग में तस्वीरें कैसे और कब उठी, कल रात जब में गिटार के हाई नोट्स बजा रहा था, तब सिस्टर, सापको गिटार दो, फिर वो ही धुन, आंक बंद करके फिर सो जाओ कर दोटर जोटर एाओए जाओए भी रहा रांक डोटर से अखको कर द जुदर एखको दोटर स्टर, मिलने शोटर एखको एखको, तो अज़ए एखको इस बार मैंने कुछ और भी देखा है एक सुनी सी वादी कानिमा का मंदिर है हिक्मान है ताह भी है लेकिन लेकिन लड़की वो ही थी दॉक्टर साब वो लड़का वो ही था दॉक्टर डैनियल जबको इसका तालुक मांटी की जिन्दगी की किसी याददाष्ट या सद्मे से नहीं है कहीं ऐसा तो नहीं कि ये इसके पिछले जनम पिछले जनम? वोट नॉंसन्स डॉक्टर शास्त्री इस मौडरन जबाने में भी आप रिइंकार्निशन यानि पुनर जनम की बातें कर रहें डॉक्टर शास्त्री, आखर आप शास्त्री जी ही निकले वेल, आपने पिछला संदे स्टैंडर नहीं पड़ा दक्षिन भारत के एक गाउं में पांच साल के बच्चे को पूरी गीता और रामायन संस्कृत में आठी और वो अपने पिछले जनम के माबाप और गाउं का पूरा व्यारा बताएं पहले तो लोग हांसे लेकिन जब ये बात सच साबित हुई तो ईश्वर की सन होनी पर वो हैरत में आगए डॉक्टर शास्त्री, छोड़िये इन पिछड़ी बातों को I think it's a case of psychosis चली बाकी बातें हम लोग कंसर्टिंग रूब में करें मेरी राय में मॉन्टी वो एक महिने के लिए complete rest की जरूरत है और इसे वो खास धुन उस वक तक नहीं बजानी चाहिए जब तक कि हम लोग किसी नतीजे पर न पहुंच जाए मॉन्टी अगर एक महने की चुटी चला गया तो हम लोग को लाखों रूब एक नुक्सान हो जागा तो क्या आप चाहते हैं कि इनकी हमेशा के लिए चुटी हो जाए मॉन्टी मेरी रह में तुम किसी हिल स्टेशन पर चले जाओ जैसे कश्मीर, दाजे लिंग, ऊटी नए डॉक्टर साब बेना म्यूजिक के कोई भी हिल स्टेशन मुझे आराम नहीं दे सकेगा एक हिल स्टेशन इसे आराम दे सकता है सर और वो है ऊटी ऊटी? हाँ सर इसका वो गाना है ना दर्द दिल, दर्द जिगर वह बाद सुपरेट है डेली बसता है सर ऊटी, ऊटी, प्यार की, बूटी, ऊटी हाँ रखसाब मैं उटी जाता हूँ रखसाब I'll go to ootie दर्दी दिल, दर्दी जिगर जिमी जदाया आपने पहली तो मैं शायर था आशिक बार हाया आपने फिर क्या हुआ? फिर? फिर वो मेरा दीवाना हो गया तो क्या मैं जूट बोल रही हूँ? तुम सब उसके फैन हो लेकिन वो मेरा फैन हो गया छुट्टी घरदी साले की मेरी तरफ घूर घूर के गा रहा था क्या गा रहा था? आगे क्या बोला था वो बहुत बहुत अच्छा था जुदा हो जाएंगे क्या था वो और थोड़ी देर में मत हम जुदा हो जाएंगे और थोड़ी देर में मत हम जुदा हो जाएंगे आपको जून जूनगा कैसे रास्ते खो जाएंगे नाम तक भी तो नहीं अपना बताया आपने दर्दे दिल में दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने क्या बात है साड़े छे बजे तक लाइपररी में अकेली बैठी हो उसने मुझे छे बजे क्वालिटी रेस्टरान में बुलाया था तो तुम नहीं गई नहीं रीटा I swear by God मेरा दिल बहुत जोरों से धक धक कर आए मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कुछ सूज नहीं रहा I'm totally blank you know यह है उसकी प्यार की आवाज लेकिन मैं तो उसे मिलने नहीं गई यह है तुम्हारे प्यार की आवाज क्या बक्ति हो मेरी जां यह वो तुफा है जो रोके से ना रुका है ना रुकेगा इसे जितना रोकोगी उतना बढ़ेगा बढ़ता है बढ़ने दो आता है आने दो आने आ यह पैवो देखो बढ़ यहा घुर रहाए वो तुम्हें देख ही रहा है, जूतों नहीं रहा एक बात पूछी मॉंटी, वो मेरी सहली है रीटा, वो कह रही थी कि शेरी लड़के होते हैं वो भौरे होते हैं, फूलों पर मन राते हैं और फिर भाग जाते हैं मतलब? मतलब यह कि पहले वो गाना वान आ गाते हैं फिर प्यार करते हैं फिर आहिस्ता- आहिस्ता होटेल में लेके जाते हैं फिर तुम मेरे साथ वो-टो नहीं करोगी ना? क्या बक्ति हो तुम? नहीं वो रीटा कह रहे थी, कि आजकल के लड़कों से शादी से परे बचके रहना चाहिए तु बड़ी बोली उटि नहा अर्य मैं तुमसे पहले शादी करूँगा शादी के बार मैं तुमसे नहीं पहले कभिर çाषा को आилось अजाने तो कभीर ऐगा? हाँ, मेरा दुनिया में उनके सिवाय कोई नहीं, वो कितने सालों से पर्देश में हैं, वो मुझे यहां की रानी साहिबा के भरों से छोड़ गया है, उनकी चिठी आई थी कि इन दिनों वो कभी भी यहां आ जाएंगे और मुझे सप्राइज देएंगे नौट बैड, चत साल बाद कबीरा जेल से छूट कर अपने शहर आया, हर कोई पर्क नदर नहीं आया, एक फर्क है कबीर बादशा, जेल जाने के बाद तुसी च्छा गया, लोग आपके नाम के चर्चे कर रहे हैं, जेल जाने के बहुत पाइदे हैं दाया, आज कल रानी साह साहिबा से वसूल कर रहे हैं, अरे मैंने भी तो रानी साहिबा की वजए से दच साल जेल में सठ सठ के काते हैं, एक गडबड हो गया बादशा, क्या, राक्सी ने हमारे साथ बहुत बड़ा दोका किया है, तुम जो उसे अपना मकान कड़की में रहने के लिए दे गए थे आचानता है, आज कल के जमाने में दूसरों का ऐसान लोग दो ही दिन में भूल जाते हैं, और ये तो फिर पुरानी दस साल की बात है, वैसे कर्स तुकाने वाले की यादाश्ट अक्सर कमजोर हो जाती है, फिर भी मैं तुम्हें अपने बारे में याद दिला देता हूँ, कलियों में पैदा होने वाला ये लावारिस, एक नेक मुसल्मान को टोकरी में मिला, और नयदा ने क्या समझ कर उसने मेरा नाम कबीर रख लिया, मुसल्मान के यहाँ परवरिश्ट, हिंदों से दोस्ती रही, और शक अंग्रेजों जैसे रही, लेकिन मैं वो कबीर नहीं, जो कि इंसानों का इंसान था, और एक सच्चा संफकीर था, मैं तो कबीर बाश्या हूँ, कबीर बाश्या, जो कि अल्ला का ऐसान मंध है, और तुम जैसे हवानों के लिए शैकान है, अरे भूदू, जब मैंने तुझे मकान दिया था, तब तु मुझे अपना दोस्त समझ और आज मैं अपना ही मकान तुझे वापस मांगने आया हूँ, तो तु मुझे दुश्मन सोचने लगा, कबीर बाश्या, ये सवाल मुझ से नहीं कानून से पूछो, अब इस जगे का मालेक प्रॉक्सी है, जो संतों की बात न माने वो बरसों पच्टाए, जिस जिस रासे गुजरे, तिस्ते से जूते खाए, वा, कबीरा, वा, कबीरा, वा, कबीरा, तुम मुझे धंकी दे रहो, तू नोट टक, धंकी और चैलेंज तो जड़गोग लोग देते हैं, रोक्सी, मैं कल सुबह साड़े छे बजे अपना मकान वापस लेने आ रहा हूँ, इससे पहले तुम अपना इंतिजाम कर लो, चलो जाया, चलो बाया, ये तो सीधे-सीधे उल्टी बात कर गया, गुल्लो, बिको, तुम लोग अपने आद्मेओं को जमा करके, सुबह सुबह साड़े छे बजे से पहले यहां पहुंचाना, इस कबीर को अगर मैंने फकीर नहीं बनाया, तो मेरा भी नाम रॉक्सी नहीं, पुलिस, तो इसका मतलब है के रॉक्सी ने पुलिस का सहरा लिया है, तो फिर हमें सुबह-सुबह क्यों बिला गया, कबीरा से डर गया, अरे, अरे, पुलिस तो हमारे तो रगा रही है, जग्गू, चलो, देखा मेरे लाल, यह सब है इस वर्दी का कमाल, उपर कबीरा कर रहा है खमाल, पक्त के हम पाबंद है, करो ना हमसे वैर, कबीर बादशा जो आ गये, मनाओ तुम अपनी खैर, कबीरा, पहुचा तुमगा ये बॉटले रोक्ती साब के घर, इतना मत मार कबीरा, हो जाये का वो अंजर पंजर, अंजर पंजर, ये भी तो है सालासू और कंजर, हाँ, बस बाच्चा बस, गुरु जी, इतने दोहे मा सुनाईए, कि कथा ही सुमात तो जाये, ये बास्टर तो बाल बच्चे वाला है, ये किसे मालूम, हमें मालूम, मुझे मालूम नहीं था, अगर ये बाल बच्चे वाला है, तो फिर इसे ले चलो हस्पतार, जाया भाया, अराउंड वर्ल्ड घुमाया, मैं तो तीना बिटिया की शक्र भी बूलिया, चाचा, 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 आप शायद मेरी शक्र बूलिये, लेकिन मैं आपको नहीं भूली, मुझे आपके सब चीज़े मिलते रही, प्रेसंस, गिफ्स, एवरिटिं, पैसे भी मिले, अरे बेटी, एक देश से दूसरे देश घुमता रहा, सरकारी जिम्मेदारी का काम था, मैं अब आगया हूँ, और मैंने प्रिंसिपल साब से कह दिया है, अब मेरी बेटी होस्टिल में नहीं मेरे साथ ही रहेगी, आपके पास, हाँ, हाँ, जब तक तेरी शादी नहीं हो चाचा, अब मैं बड़ी हो गई हूँ, ना, बड़ी हो गई, मेरी बेटी तो इससे भी बड़ी हो गई है, महरबार, अगर आपकी मेजर में कोई अच्छा सा लर्का हो, तो मेरी बेटी के लिए देख लीजिए, क्योंकि उसकी शादी की फिकर मुझे खाय जा रही है, क्यो चाचा, ये आपके हाथ में क्या है? कुछ नहीं, कुछ नहीं बेटी मुझे मालूम है, मेरे लिए गेफ लाए ना चलिए, आफ़िस में चलकर फॉर्मलिल्टिज पूरी करते हैं चली, मेरे स्कूल की सब लर्किया पास हो गई है, सब बड़ी हो गई है, मगर मेरी बेटी की शादिय अभी तक नहीं हुए अच्छा, तो यही है तुम्हारी चाचा, दिखा न, क्या लाए है तेरे लिए फॉरण से चाचा को देखके, आज मुझे अपने बाबा की याद आ गई चीना, लगता है तुम्हारी चाचा अभी भी तुम्हें बेबी समझते है यह रहा तुम्हारा तफ़ा क्या है, चाचा ने समझा कि मैं अभी तक वैसी की वैसी छोटी ही हूँ तु सही तो समझा, अकल के डेपार्टमेंट में तो आप अभी तक छोटी ही है नए, अब मैं बड़ी हो गई हूँ आप बड़ी हो गई हूँ चलिए हम भी रेखें कितनी बड़ी हो गई है आप चोकरी खुबसूरत है रहे बबबजी, चोकरी एदर वेज़ा अजाओ, अजाओ, अरी कोई है पास्टर्ड अचा, तो एक और बाकी है पास्टर्ड पास्टर्ड कभीरा का है कहना कभीरा का कर रहे हो यह मेरे चाचा है कभीर चाचा नौट बैड में भोशा में दो सर्म मुझा निलाओ दो अब इतक कच्चे हो इतना भी नहीं समझे के तुम हमें नहीं मार रहे थे हम मार खा रहे थे फाइटर असोशेशन तुमारा ड्रामा खतल अब फूटो फैर हमें तुम्हारा हीरो पसंद आया पाइट के लिए ताकत की ही नहीं चेगर की भी जुरूत होती तुम्हारा नाम जुए गान गाता हूँ गान तो मैं भी गाता हूँ काम क्या करते हो जाचा ये ये बैमर में बढ़त बड़ा सिंगर है तुनो टप, सिंगर तो सभी होते हैं, रोटी रोजी का क्या इंतिजाम है, जी सिग गाने से चलता है, भगवान का दियो वह सब कुछ है मेरे पास, नौट बैट, भगवान को भी मानता है, जी, तुम टीना से प्यार करते हो, जी हाँ, शादी का इरादा है या सिरफ गाने गजल तक कई साथ है, जीवन साथी बनने का इरादा है, जाया बाया, यह सर, जो लड़का लड़की की करे हिफाज़त, उसको शादी की है इजाज़त, चाचा, सर नहीं, कभीरा, क्या उमर है तुम्हारी, यह कोई किस बरस का हूँ जी, लेकिन देखने में यह अबोध बालत, सोला सत्रा के लगता है, अरे प्यार में तो बुड़ा भी जवान लगता है, लड़की शीरीन और लड़का फराद लगता है, बच्चो, तुम लोग कभीरा टाया बाया, यह सर, यह दोनों जहां भी जाएं, तुम दोनों इनके साथ साथ रहो, याईनि के, सेंसर तू कितने बरस का, तू कितने बरस की, मैं सोला बरस की, तो मैं सत्रा बरस का, सोला, सत्रा, सत्रा, सोला, मिलना जाएं लेना, एक दो बरस जड़ा दूर रहना, कुछ हो गया तो फिर ना कहें, मैं सोला बरस की, तू सत्रा बरस का, मैं सोला बरस की, तू सत्रा बरस का, मिलना जाएं लेना, कुछ भी हो मुश्किल है दूर रहना, कुछ हो गया तो फिर ना कहें, तू सोला बरस की, मैं सत्रा बरस का, मिल जाएं लेना, एक दो बरस के दूर रहना, कुछ हो गया तो फिर ना कहें. परबत से खन परघटाएं कतराएं तो क्या हो परसात हो तेरे दिल से मेरा दिल मिल जाए तो क्या हो बारात हो जाने कब परसात हो जाने कब बारात हो क्यों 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 क्य कर दो कर दो कर दो सचे प्रेमी सब मिलते हैं अब देखे हम कब मिलते हैं मिलने में अब क्या मुश्किल है तेरे मेरी एक मंदल है दूर है वो नजदी नहीं है अब ये मिलने टीज नहीं है क्यों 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 क्य कुछ हो गया तो पिरी ना कहना मैं सोला बरिसकी मैं सतरा बरिसका मैं सोला परस्ती, मैं सत्रा परस्ता कर दो के दोला परस्ता पराइब कर दो मैं… झाल झाल कि ये इश्क नहीं आसा इतना समझ लीजिए एक आग का दरिया है बेटा और डूप के जाना है अरे गाना गाने के लिए कहा था लेकिन इतने जोर से गाना गाने के लिए तो नहीं कहा था के खुद ही गिर पड़ो चलो, सो जाओ, सुबा तक ठीक हो जाओ, बेट चल का बीरा पुद है अखुद है अखुद है अखुद है फिनिश्ट, एव्रिफिंग फिनिश्ट, हम गुडा रॉबर्ट वैसा का वैसा पच्चीस साल में सब बदल गया सब खतम, वर्मा फैक्टरी फिनिश्ट अब सर्जूदा फैक्टरी बंबई का सेट यहां के स्टेट का मालिक होता वर्मा फैमिली, अ ग्रेट फैमिली, बट फिनिश्ट उनका लड़का, रवी वर्मा, बंबई से शादी करके आता था रास्ते में कार एक्सिडेंट, फिनिश्ट मा, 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 मा बोलो, मैं रवी, हाँ, हाँ, रवी, बंबई से ओहो, मा, मैं रवी बोल रहा हूँ रवी, कैस से हूँ, बचा अच्छा हूँ, मा, मा, अम लोग अदालत में केस जीत गए हाँ, हाँ, सर जुडा ने रिश्ट खिलाने के बहुत कोशिश की लेकिन कुछ नहीं हुआ अब वो जमीन, वो जायदा दोनों मेरे नाम पे हो गए इश्वर सचे इंसान का हिसाब देता है, बेटा लो, मा, मुझे बात करने दो ना हेलो, मुबार्क हो भाईया मैं पिंकी बोल रही हूं, पिंकी अब तुम्हें मेरे लिए ठेर सारी इंपोर्टेट ड्रस लानी होंगी हाँ, हाँ, आपकी फर्माईश की पूरी लिस्त याद है, मिस जोती वर्मा जोती वर्मा, बीर पी है क्या तुमने पकड़कर मारूंगा तुम्हें, मैंने और बीर टेलीफोन पे तो बास आ रही है अच्छा, खाओ मेरी कसम, नहीं पी तुमने हाँ, हाँ, कसम की बात है तो ठीक है, एक बाडल पी है, और क्या आगे बोलो देखो, मा कहती है कि शराब पीने से बड़े बड़े घर बरबाद हो जाते है लो, मा से बात करो अब मा यह जूट ठीक है मा, I'm sorry, अब मैं कभी नहीं पी हूँ तु जल्दी से खराब बिटा मेरा दिल बहुत पेचन हो रहा है मा क्या एक रास की बात बताओ मा तुम गुसा तो नहीं करोगी मा का गुसा दो पल से कभी ज्यादा देखा है इस दुनिया में मा मैंने मैंने शादी कर ली है किसे वही कामिने से कामिने से शादी करने का फैसला मुझे आज ही करना पड़ा परना उसके भाई और मामा उसे लंडन भेज रहे थे अब तुने शादी करी लिये तो हम क्या कहेंगे उसे जल्दी से घर लिया हम धूम धाम से उसकी शादी करेंगे मां तुम दुखी तो नहीं हुई ना बच्चों का सुख मां बाप का सुख होता है बेटा ओ मां यह ग्रेट मामा यह ग्रेट आ लव यू तु जल्दी से खराब बेटा हम तुम्हारी रहा देख रहे हैं मामा यह देफिनेटली कम मामा यह विल कम मैं जरूर वापस आऊँगा मामा बहुत जल्दी वापस आऊँगा मामा यह देखिनेटली वेम्हर आऊँगा कर दूर्दी कर दूर्दी मॉन्टी कितने बुद्धू हो तुम इडियर्ट बिना बताई कर से चले आए एक खुशकवरी है रानी साहबा है वो लंडन से आगई है आज रात को राजा महेंदर के महल में एक पार्टी है उसमें तुम्हें बुलाए है इस अजीब गटना से मेरा सर पहता जा रहा है यह रास तुम सिर्फ अपने तक ही रखना क्योंकि लोग विश्वास करने की जगह हसी उड़ाएंगे मैंने अपनी आँखों से देखा है वो ही शहर वो ही महल वो ही फैक्टरी जहां मैं पिछले जनम में रहा करता था मेरा पुराना नाम रवी वर्मा था लेकिन मेरा चैरा एक तम अलग था मेरे पिछले जनम की मा, बहन और बीवी सब कहा है, इसकी कोई ख़बर नहीं, इसलिए लगता है, यहां कुछ दिन और ठेना पड़ेगा, और टीना को जिस रानी साहबा ने बच्पन से पढ़ाया लिखा है, उनसे आज शाम को मिलना है, बाकी बातें बाद में लिखूँगा तुमारमटी, लोख यू अ, आज रहा नही जिए्ट, लेकिन जो मैं देख रहा हूं, वह आप नहीं देख सकते, दूसरा जनम, दूसरा जेरा, पुनर जनम, रवी वरमा, कर दो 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 किस महल में कौन-कौन रहता है चोकितार? साव देग्रानी शाहवार रती है, नोकर, चाकर, धन, दवलत, सब तो है, साव लेकने की इनसाम की कमी है सुबह ने जाती है, साम को आती है, पता ने, साव कहां से जाती है, कहां आती है लेकिन कहिते घोड़े की पिछाड़ी और बोड़ों की आगाड़ी कभी नहीं जाना चाहिए चाहिए लेकिन हमें क्या करना साब आपन तो मजदूर आदमी है, पगार से मतलब है पगार लेते हैं आपन चले जाते हैं अरे, कमाल आदमी ना डिसकी संग, कमिंग अन गुईंग रवी वर्मा की मौत एक्सिदेंट से हुई, ये खबर कामनी देवी ने सब को सुनाई लेकिन एकी साल में सहब उस औरत ने दोनों बे सहारा औरतों को घर से निगाल दिया उस वक्त कामनी देवी महल और फेक्टरे की मालिकन बन चुकी थी मैं क्या बोलता सहाब, मैं तो एक मामूली नौकर था एक दिन उसकी साजिश कामियाब हो गई आप लोग ये कुनी कहते के मैं आत्मा हत्या कर लूँ मेरी खाने में जहर डालके मेरी जान लेना चाहती हो तुम मेरी जार की पीची क्यों बढ़े हो तुम लोग कितने शर्म की बाते भावी, कितने गिरा हुआ इल्जाम लगा रही हो तुम मैं और अपने भाई की वीवी ये तो अच्छा हुआ कि मैंने बिल्ली को पहले खाना खेला दिया नहीं तो मेरी बहन ऐसे मारी पड़ी होती आज इसका फैसला होकर रहेगा मैं पुलीस को फोन करूंगा दीवी और इन दोनों हराम दादियों वो जेल की चक्यान आपिस्वादीं तो मेरा नाम भी चरंजीत नहीं कि मेरे बेहन की दौलत, शान और इज़त से चलती है आज इस घर में पुलीस आएगे चांता प्रसाद वर्मा की घर में न कभी पुलीस आई है न कभी आएगी चरंजीत बहू बेटे के मौत के आँसू अभी तक नहीं सुखे पर वर्मा घरान की जख्रे लोकों के सामने तमाशे बन जाए इससे अच्छा है कि हम ये अपने आँसू और कहीं जाके बाएंगे चलो बीजी अब ये वक्त आ गया है कि बर्मा जी और रवी का बनाया हुआ ये घर भी हम छोड़ कर जा रहे हैं बहू ये घर तुम्हारा है इससे इसमाल कर रखा हम दूर दूर बहुत दूर चले जाए उस दिन के बाद वो मा बेटी कहा गई किसी को मालूम नहीं साब उस दिन से मैंने भी नौकरी छोड़ दी अगर कोई ये कहे कि वो इस दुनिया में नहीं है तो इसमें कोई ताज्यूब की बात नहीं क्या है जी वो बड़ी गड़ी आ गई है ठीक है मुझे मालूम है तुम चले जाओ यहां से सलीम है अरे क्या हुआ तुरी लोक चान अबे क्या हुआ कुस्ता बता बुड़ी गड़ी लाल लगाम आय राम वाव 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 चले वाव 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 मैं सच कहती हूँ असपी सहाब कि हमारे पडोसी मासुर सहाब आज से छह साल पहले रात को एक बजे रेलवे लाइन क्रॉस करके चंपापूर की जंग्नों में गए तो उसके बाद लोटे ही नहीं लोगों ने समझा शेरवे रखा गया होगा लेकिन बस्ती वालों का कहना है आज भी रेलवे लाइन पर वही मासुर सहाब रात को भूंत है बिलकुल यकीन नहीं है यह होई नहीं सकता एक तफ़ा आदमी मर जाये तो हूं कैसे बापस आ सकता है इस नाट पॉसलों हाँ मेरी बेटी भी यही कहती है लेकिन भगवान के लिए आप ऐसी बाते मत करो वरना राद भर मेरे पेट में गुड़़़ई होती रहेगी हाँ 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 जी हाँ मॉंटी साब इसी गैस चाह उसमें रहते हैं लेकिन आज कर सुबर सुबर जल्दी चले जाते हैं रात को देरी से आते हैं तुम मैं चंदा यहां की नौक रानी देखा चाचा कैसा हो गया है वो जब से उसने उस रानी साहबा को देखा है न तब से मेरी परवाई नहीं करता सुना है वो रोज पहले से चक्कर लगाता है क्या चाहिए तुम्हें किसने यहां अंदर आने दिया तुम्हें जोजी जोजी मंगारा जाओ यहां से मैं कहते हूं चले जाओ यहां से किसे बात कर रहे हो कबीरा ले जाओ इसे टेक इम वे चलो पता चलो गार चलो गार चलो नहां गारा मज़े तुम्हें है इसे बाटीव बार्टीट मंगार यहां से एक हमारी नजर का इस तरहे है इतार दो को दो कि पुज़ की सब्सक्राइब को धुम्हारी नजर का इस थरह से पढ़ना तीना के साथ धोका है और में यह दोका कर रहा हूं मैं तो धोके सा परिशान हो जो मेरे साथ हुआ अगर तुम अपनी कहानी नहीं बताना चाहते ना बताओ लेकिन अगर तुम रानी साहबा की असलियत जानना चाहते हो तो मुझ से पूछो जिसने अपनी जिन्दकी की दस साल उसकी वज़े से जेल की कालकोश्री में कटे क्या जानते हो तो आज से दस साल पहले तीना का बाप रामचरन मेरा बजपन का दोस्त और महल का पुराना नौकर था लेकिन शराब पीने की गंदी आदत की बज़ा से वो बिन मा की बेटी तीना को प्यार न दे सका तीना की आखें हमेशा कभीर चाचा को ढूड़ा करती थी वो जुम्य रात थी मैं रामचरन के क्वाटर में पहुचा तो टीना रो रही थी रामचरन शराब के नशे में उसे डाट रहा था मेरे और रामचरन के बीच उस दिन भी टीना की खातिर बहुत तू-तू-मेमे हुई न वो मुझे टीना को अपने घर ले जाने देता ना अपने पास उसे ठीक तरह से पाल सकता था नशे में धुत राम चरन अपनी तक्दीर को और मुझे गालियां देता हुआ बाहर निकल गया और मैं बिन मा की बच्ची टीना को प्यार करने लगा बाहर जाकर राम चरन ने शैद राज महल की खिड़की से राणी साहिबा और उसके भाई चरन जीत को कुछ अजनभी लोगों से डाट खाते सुना नजाने उसने क्या राज की बास सुनी कि उसका नशा उतर गया लेकिन राणी साहे बाराई ने उसे देख लिया, और उसका पीछा दिया राणी साहे बाराई का राज जानने वाला, ऐस दुन्या में जिन्दा नहीं एह सकता, रामचरण रावीरा रामचरण, ये किस राज की बात कर रहा है? रावीरा वर्मा कालिमंदीर खाले मंदर हां रानी ये दो लफ्स कहकर मेरा जिगरी दोस्त कुदा को प्यारा हो गया लेकिन बड़े लोगों के बड़े जाल होते हैं नजाने पुलिस वहां अच्छानक कैसे पहुंच गई पुलिस के सामने मैंने अपने जुर्म का इक्वाल कर लिया तभी टीना रोते हुए मेरे पास आई मैं टीना को गोद में उठाकर रानी साहबा के पास ले गया रानी साहबा ये आपके वफादार नौकर की पे साहरा बेटी है अब इसका बोज आप पर है जैसे के एक बोज मेरे दिल पर ही है ताम चरन मरने से पहले काली मंदिर का राज मैं चलता हूँ और दूसरे ही दिनरानी साहबा मुझसे जेल में मिलने आई वो बहुत खबराई हुई थी क्या राज जानते हो तुम ऐसे राज सिलाखों के दर्मियान नहीं बताये जाते मैडम ऐसे राज तो सिरफ अदालक में हमने पूछा है क्या राज जानते हैं आप काली मंदर और रवी वर्मा का क्या नाता है ये राज इस राज को भूजाने के क्या की में चाहिए आपको मेरी बेटी तीना की परवरिश अवल तरजे की होनी चाहिए हम उसकी जिम्मदारी पूरी वफादारी से निभाएंगे हम बादा करते हैं कबीरा भी वफादारी का दूसरा नाम है मैडम ये सौधा तो हम दोनों में तैब हो गया लेकिन मैं दस साल तक उस काल कोटी में यही सोचता रहा के आखिर रवी वर्मा का काली मंदर से क्या नाता है मैं बताता हूं कबीरा मैं बताता हूं काली मंदर और रवी वर्मा का क्या नाता है तुम हाँ मैं आज की दुनिया के विश्वास के खिलाफ एक कहानी जो हकीकत बन कर गुज़री है मुझ पर उन पर हाँ कवीरा जरा सोचो कवीरा एक लड़का एक लड़की से महबबत करता है रस्मोरिवास के सब बंधनों को तोड़कर वो उससे शादी भी करता है और शादी के ठीक दो द की रानी साहवा बंकर वर्मा हाइड स्कूल की जिंदगी मेरी ही जिनदगी है कि मेरे पयाधिके विश्व कार्थ के दिन बर ऐली जी पचास अजार का चेक स्वार्मा कॉन्विर्मा पर में पूछत तौन यह वर्मा परीवार कहाँ है इस रवी वर्मा की बहन कहा है, मेरी मा कहा है किसी को कुछ पता नहीं, कवीरा, कुछ पता नहीं या खुदा, तुम, तुम वो रवी वर्मा हो ये सच है कवीरा, बिल्कुल सच ये नोही मेरे पे बीती है, ये पहाण मेरे सर तूटा है मैं कुछ पागल नहीं जो आपको इस तरह की कहानी सुनाँगा आगल को मैं हो गया हूँ मॉंटी बच्चे मैं सोच भी नहीं सकता कि उस आउरत ने तुम्हारी माँ और बहन को कहां रखा होगा मैं इतने दिनों से दिन रात उन्हें धून धून के परिशान हो गया हूँ कहां है किदर है किसी को कुछ नी मालूँ और कोई नी बता सकता ख़राओ नहीं मैं इस बस्ती के कुछ बजर्गों को जानता हूँ अगर खुदा ने चाहा तो मैं उन दोनों को धून कर ही लाँगा शानता प्रसाजी के बाद लोगों के जबान पे और दिल में एक ही नाम रहेगा जवी वर्मा का वो वर्मा परिवार का कर्श चुकाएगा उनकी आन बान शानो शुकत को वापस ले आएगा मेरे लाल फिर देखना इस विद्वा के चेहरे की लाली दो और स्कूल खुलवाओंगे उनकी नाम से हम मा हाहा हाहा हाह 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 हाए हाए कर दो हाए तक हाए हाए पिंगी नहीं जोटि वर्मा है नाम मेरा और जरा अदब से बात कीचिए, ये ट्राफी मुझे सितार में फर्स्ट आने पे मिली है, कोई गिटार तोडने की नहीं है सितार में फर्स्ट और पढ़ाई में जीरो, यहां पढ़ाई में फर्स्ट और अही बात सितार की देख लेना, एक दिन गिटार बजाना भी सीख लेंगे एक साल में बारा गिटार तोड़ चुकी हैं और साथ सुर बजाना भी नहीं आया आपको पिंकी पिंकी क्या, गिटार बजाने के लिए दूसरा जन्म लेना पड़ेगा आपको सारा जग ढूंदिया, सारा जग मिलिया, वो ना मिलिया जिसको ढूंदू मैं परसों पहले मा बेटी कहा गायब हो गए किस और चले गए, ये किसी को भी नहीं मालू मुझे मालू मैं फिर जो नागन रवी वर्मा को डश सकती है उसके लिए दो बेजारा ओरतों को खतम करना कोई मुश्किल काम नहीं कबीरा मौन्टी, अल्ला के खाफ से तो नागन भी डरती है ये नागन नहीं कवीरा, ये नागन नहीं अगर ये भास सची निकली तो मुझे उस मा की कसम, मुझे उस बैंक की कसम मैं उसे एक तेंच जन्दा लेख चोड़ूगा, कटम कर दूगा मुझे फासी होगी ना मैं चड़ देऊगा फासी हरे एक मोट तो क्या रवी वर्मा हसारों मोट मर जाएगा लेकिन उसको लेख चोड़ूगा मैं बिलकुल लेख चोड़ूगा कामरी को मैं चोड़ूगा परवर्दिगार क्या हाल करती है इस नन्नी सी जान का इसे सकून अता कर खुदा नहीं तो मैं तुछ से जगड़ पड़ूगा कभीरा बैठा तेरे दर पे सब की मागे खैर परवर्दिगार पिछ्णों को मिलादे मिलादे यार चंदा चन्न नहीं आई साहब जी उसकी जगे आज मैं काम करने आयी हूं एक जग पानी लाओ चाय तैयार है साहब जी अब अमारा गुजारा चाय से नहीं शराभ सोगा सबीरे सबीरे शराभ नहीं पीनी की तुनिए बड़े बज़र कहते हैं कि शराब पीने से घर बरबाद हो जाते हैं सापची जी, मेरो नाम लच्वी है, नीचे तले गाउ में एक बंगले पे नौकरानी का काम करते हूं चंदा कल से बुखार में है न, मैं आज बजार खरीदी यहां आने वारे थी, सो उसने मुझे यहां भीज़ दिया लक्षमी, नहीं कोई कलती हो तो माफ करना सापची, इस छोटी उमर में शराब पीना अच्छा भी तु नहीं तुम्हारा नाम लक्षमी नहीं हो सकता, तुम लक्षमी नहीं हो जी हा, मेरा नम लक्षमी है, मीचे तली गाओ में रहती हूं तुम जूट बोल रही हो, मैं तुम्हे बचानता हूं, तुम्हारा नाम जोती है जोती नहीं, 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 मैं जोती नहीं हो, मैं लक्ष्मी हो, लक्ष्मी है मेरे नाव तुम जूत बोल रही हो, मुझे थोका दे रही हो, तुम जोती हो, जोती वर्मा हो नहीं, आप मुझे ऐसा मत कहिए सावजी, मेरी गरीबी बितमाचा मत मारिये सावजी में तो पर तुम कहतीं क्यों नहीं कि तुम शांत अप्रासाद वर्मा की बेटी हो मर्या शांत अप्रासाद, मर्या वर्म पर्वा, मेरा उससे कोई नाता नहीं है मैं, मैं एक भिकारी औरत हूँ, परतन साफ करने वाली गरीब इधवा तूसरों का जूठा खाती हूँ, फश्टाफ करती हूँ, तर-दर की ठोकरे खाती हूँ अपने दो बच्ची और मा को जिन्दा रखने के लिए जिन्देगी का भोश चोती हूँ क्या लेना देना है आपको मुझसे? क्यूं किसी गरीब आउरत के दुखते दिल को और दुखाना चाहते हैं आप यूं मेरे सर पे चूते मारते आप क्यूं मेरे गरीवी के बाहर बाहर मज़ा खुणाते हैlaugh पिक्पी आपने मुझे पिंकी कहा साब जी हाँ पिंकी तुमने मुझे नहीं पहचाना लेकिन मैंने तुम्हें पहचान लेकिन मैंने तुम्हें पहचान लिया मेरी बेहन पेहन, आपने मुच्छी पेहन कहा? हापिंकी, तुम रभी वर्मा के बेहन हो ना, जो तुम्हे प्यार से पिंकी कहा करता था रभी वर्मा, आप रभी वर्मा को कैसे जनते हैं? देखा तुमने, कितनी जोरों का तूफाना आया और थम्क्या हाज मुझ जैसे ऐ ईशवर को ना मनने वाले बी ईशवर को मनना शूरू करतें के मैं समझी नहीं पगली, मैं थू रभी वर्मा का दोस्ते नहीं मतलब मेरे पिता जी, रभी वर्मा के बहुत ह нов नी है भंबभी में हाँ, भया भंबभी बहु बहुत जाया करते थे करो बहुत तलाश की उन्होंने भी लेकिन कोई पता ने चला आप लोग का दुनिया के लिए हम लोग मर चुके हैं साथ जी पहिया के मौत के बाद तक्दीर ने हमें अंधेरी के सवाए कुछ भी नहीं दिया दो लाशे मैं और मेरी मां क्यों जी रहे हैं किसलिए जिन्दा है मां कैसे मां कहा है मुझे उन से अभी इस युक्त मिला है प्लीज मां से मिलके क्या फाइदा साथ जी वो एक बुझाववद दिया है ठीक रहा है जो सोचता है कि कभी रोश्णी होगी वो पावली हो गई है भैया को गए हुए एक कीस साल हो गए है तब से वो न बोल सकती है न सुन सकती है गरीबी के इस दौरान में मेरी शादी भी हो गई लेकिन तीन साल में है मेरे पती तो बच्चों का बोज हमपा छोड़ इस दुनिया से चल बसे और मुसीबतों की कडियां बढ़ते चली गई मैं अपने कपड़े अपने दोंगी चुपढ़े तू अभी छोटी है देखो मा असीन अगर मेरे कपड़े बिना Between Shipum के दोएगा तो कय फट्निंग जाएँगे साबून का लाएगआ तेरा ममा देखो मैं असीन मुझे चोड़ा रहया है ना नीम को क्या तंगरती है वो क्या सुन सकती है, बोल सकती है, आने इद मा को, मैं सब बता दूंगी, चल, तु सरफ कपड़े दो, नानी मा को तंग मत कर, बैट, डॉक्टर के पास जाने की हमारी हेल्सियत नहीं, पहचे दुनिया भर की जड़ी बुढ़ियां देकर ठक गे हैं, नीद क्या चीज होती ह मा को शायद मालूम भी नहीं, बस ऐसे ही घंटो रवी भाईया की तस्वीर देखा करती है रवी आगे है, रवी आगे है, पिटा नानी मा, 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 नानी मा बोलने लगी पेट जी, रवी आ गया? आ, आजा पेटा, तुम बहुत ठंकिर हो गया पिंकी, रवी आ गया, रवी आ गया है पिंकी पेटा, बहुत जानती थी, तुम देर से हो गया, बस जरूर आ हो गया बोलो, तुम भूलते क्यों नहीं? रवी, मेरे दिल के ठुक्रे, तुम मेरी रवी हो न, हाँ, तुम मेरे रवी हो, मेरे दिल के ठुक्रे रवी, मेरे दिल के ठुक्रे रवी, मेरे दिल के ठुक्रे, मेरे बेटा रवी माजी, आप बैठ जाईए, बैठ के बाते कीजिए, यह आपका रवी नहीं है, यह तो बहर से कोई बड़ा सहाब आया है छुप रहो, बको मत, यह मेरा बेटा रवी ही है माँ सुनो तो सही, तुम बैठ जाओ, तुम्हारी तुम्हारी तब ठीक नहीं है, आओ मा ये मेरा बेटा रमी है, ये मेरा बेटा रमी ही है, मा की दिल से पूछो, इसकी आत्मा से पूछो इश्वर सब को धोका दे सकता है लेकिन मा के दिल को नहीं मा ये तुम्हारा बेटा नहीं, ये कोई और है नहीं, नहीं मेरे बेटे को मुझ सेनग मत करना, ये मेरा बेटा रमी है ऐश्वर अगर तू कहीं है, तो नरीजा आजा और मेरी नजर में नजर मिलाके कह दे कि ये मेरा बेटा रमी है कि दूही मामे तुम्हारे становится है रिद्धा रहे है श्वाष आप सब लोग इने अकेला छोड़तीजिए साब माफ कीजिए इनके दिमाग पर यहरी चोट लगी है मैंने कहाना अकेला छोड़तीजिए ने चालो भाई सब लोग साब सब समाल देंगे मा तुम रवी हो ना बेटा रवी मा मैं रवी हो किसी ने मुझे नहीं पहचान है और तुम ने पहचान लिया देखा मेरे बेटे ने मुझे पहचान लिया अपनी माँ को पहचान लिया अपनी माँ को पहचान लिया देखो मा अब मैं आ गया हो ना मेरी बात मनोगी तुम आ गया हो नै अब मैं आरम से सुंगे माहा यह अंकली कॉन है मैं मान तुम्मारा मामा हो बेटे आज के बाद तुम सब अपने मामा के साथ रहो गया अच्छा देखता रहा मेरा मसीह अपने ही दिये जखमों पर वा मेरे मौला पेटी चिंता न करो अपने भाईया के घर जाओ दुखके सब दिन बीट गए अब सुक्के दिन है आए देख कामनी अब कभीरा क्या क्या रंग दिखाए अब कभीरा क्या क्या रंग दिखाए अगर कानून इसे सजा नहीं दे सकता तो मैं इसे सजा दूगा कभीरा और कानून तुम्हें खापिं कर देगा क्योंके कानून और पॉलिस के लिए तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं है कोई गवा नहीं है के रभी वर्मा का कुन कामनी देवी ने किया है हाँ एक गवा है ऊपर वाला और शायद उसी ने तुम्हें इसके पास भेजा है ताके तुम इसे इतना मजबूर कर दो के ये कानून और दुनिया के सामने अपने जुर्म का इकपाल कर ले हाँ मौन्टी हमें अभी से तरपा तरपा के मारना है एक एक कदम पर ऐसा जाल भुछाना है कि ये पागल कुछ रहे क्या बात है करन सिंग तुमारे हाथ में क्या है पता नहीं सरकार अभी-अभी कोई आकर दे गया है कह रहा था कि आपका बर्दे प्रेजेंट है अधिए तो किसी को भी ने मालूम कि आज मेरा बर्दे है देखुन तो अधिए तो अधिए तो अधिए तो अधिए तो अधिए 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 क्या हुआ आपकी गाडी ने जवाब दे दिया में साथ तुम तुम यहां क्या कर रहे हो तुम यहां क्या कर रहे हो मेरे पीचे के पड़े हो आई वांट नो यह गारी तुम्हें किस ने दी तुम्हें ड्राइवर किस ने बने दिया ड्राइवर? रानी साहबा दौलत से तो गरीब नहीं हूँ लेकिन दिल का बहुत कमजोर हूँ आपको मेरा तुफ़ा तो मिल गया होगा शुकर है मैंने पुलीस में रिपॉर्ट नहीं की पुलीस, कानून, भासी, मौत सब मंजूर हो मुझे अगर आप मुझे ऊपर भी भेज देना तो भी में वापस आजाओंगा शुक अप भी यू शुक तो रहना चाहता हूँ मैं लेकिन क्या करूँ मैं अपनी बेकरारी आप पे जाहर नहीं करना चाहता कि मुझे पहली नजर में आपस इश्क हो गया अगर नंसेंस इतलो फिलिव अगे विराने में औरत काकेला रहना ठीक नहीं है कामनी जी, सोच लीजे सुनो मॉंटी नाम है मेरा देखे आपकी गाडी खराब है नीचे वह वहां बस्ती है और बस्ती में गराज और गाडी सिर्फ गराज में ठीक होती है कमाल है कमाल है कमाल है हम खुदों को पतभई हम खुदों को पतभई सब के दिल का हाल है कमाल है कमाल है कमाल है, कमाल है जो फकीर देखता हो गया है क्या मुझे, मीठ मीठ दर्द की ये कोई लगा मुझे जो फकीर देखता हो गया है क्या मुझे, मीठ मीठ दर्द की ये कोई लगा मुझे अरे भूत में उतार दू, रोग हो तो मार दू, पर मैं इसका क्या करूँ ये तो पेम जाल है, ये तो पेम जाल है कमाल है, कमाल है, कमाल है ओ, खुदा के नेक बंदे, चल मुझे जवाब दे आसमा पे कितने तारे हैं, जरा हिसाब दे सारे गुल सितानों के फूल किनक देख लो, जिसने फूल उतने तारे, ये मेरा खयाल है कमाल है, कमाल है, कमाल है, कमाल है कमाल है अरी कन्या, तू भी कुछ सवाल कर, साफ दिल का हाल कर, मैं बताता हूँ बाबा इसके होटों पे रुकी है कई चार की कहानिया आ रही है फिर से इसके प्यार पर जवानिया जवानिया, जवानिया, जवानिया कमाल है जान है, कमाल है खमाल है, खमाल है, खमाल है हम वकिरों को पता भई, सब के दिल का हाल है कमाल है, कमाल है, कमाल है आए मिथू, आप तो लोग नहीं कह सकते, न? कि राणी नहीं सबढ देखल रही है है, न? जब ए रही है मिथू, आप तो लोग नहीं कह सकते, न? good night, sweet dreams no, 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 don't you marry me अओाव दो! लाव लो में लुटाव लुटाव जोी मांगी लु़ कि अझाने लगल ऑिछे लगल ऱ लु़का कि ली давайте जु़ जु़third documented लु़ भ premature मौन्टी यह तुम्हर क्या? तुम्हारी इजट से खेलने वाले का अशर यही करेगा, मॉन्टी ऐसा क्यों? जो तुम समझती हो वो नहीं वासना, शरीर, दौलत, शौरत, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं चाहिए मुझे सिर्फ तुम्हारा साथ, तुम्हारा प्यार, एक अपना बन ओ मॉन्टी चाबाश जगावर, कमाल का रोल दिया यह लो 400 रुपया और तुम्हारा रोल खत जैकामी रवी, रवी, रवी अभी तक नहीं आया इतनी रात हो की अभी तक नहीं आया हाँ, जीप में आ रहा है बगु को लेकर लेकिन अब तक क्यूंने पोजा मैं खुट जाके देखती हूँ मैं खुट जाके देखती हूँ जख ग करा ये सबस्त unanimous जज जख गुआ जट जट जग जगा जट цел को जड जख पुआ है करा ये जट बनध मेच़ है पुट हुँ भाइया, दिखो रहा मागो, क्या हो गिया है? खबराने के कोई बात नहीं, भगवान का शुक्र है कि बच गई, शीच लगी कहां कहां ढूंड़ेगी तु मुझे मा, कितनी और ठोकरे खाएगी तु, मा यहां तो गया हुना मा मा, मैं तेरे सारे दुख दूर कर दूगा, मा, सब वादे पूरे कर दूगा, मेरी तरफ देख, मेरी तरफ देखना मा, आखे खोलना मा, प्लीज मा, रभी, रभी तुम आखे, देख मा, मैं तेरे सामने हूँ चले, हम अपनी खर चले, मुझे ले चले, अपनी खर चले मा, मा ले जाओंगा, तुम्हारा आमकरो, अपने घर ले जाओंगा, उसी घर ले जाओंगा मा, जहां तुझे मैं अकेला छोड़के गया था करता है कर दो जुप इच्छ ये धुन कहां से सीखी तुमने? ये धुन? ये तो बरसो पुरानी है इसमे एक कहानी है किस की? मेरे पती की रवी वर्मा की रवी वर्मा? हाँ मुने ये दुन बहुत पसंद थी मुन्टी, फ्लीज इस दुन से तुम्हे कुछ होता है हाँ चलो आएंदा हम नहीं बजाएंगे ये क्या दिख्रों तुम? तुम्हारे हाथ की रिखाएं क्या लिखा है इसमें? कमाल है, इसमें तो किसी का खून लिखा है खून? मुझे दीवाना बना कर अब मेरी समझ में आया मॉन्टी साब को मेरे टेलिग्राम क्यों नहीं मिलते? जब आप समझी चुके हैं अबराय साब तो बहस करने से आप कोई फायदा नहीं तो आपने मुझे छोड़ने का फैसला कर लिया है आपने ठीक समझा अबराय का मतलब है दौलत, शोहरत, नाम साब दो पल की चीजे हैं अबराय साब मैं तुम बे दावा कर दूँगा शौक से? मैं जा रहा हूँ मैं आपको रोकूँगा नहीं गड़बाय कौन था ये? था मेरी किसमत का ठेकेदार लेकन अब क्या होगा? इसे क्या मालूम के मेरी असली तकदीर इस घर में है लेकन, Monty मेरे तुमाने इस घर में घपरा रहा है चलो कहीं बहार चलते है क्या हुआ? आपकी गाड़ी ने जवाब दे दिया एक मिनट वो जो मेरी माहना बम में मुझे रात को कभी गाड़ी चलाने नहीं देती क्यूंकि कभी में रात को लेट हो गया तो वो पूरे शहर को अपने सर पर उठा लेती है वो पूरे शहर भर में टेलेफोन, वायरलेस, पुलिस में खबर और आपके रेडियेटर में तो पानी नहीं है आप फिकर मत कीजे यहाँ एक डबबा है मैं अभी आया आलाफी डालिंग वायरली तो यहाँ अःरथ दुलियता और वायरले यहाँ आलाँ यहाँ आपकि अइल पालाँ हम पाम आपकि French और उद अच्छे, सर्दी बढ़ रही है, हाँ तुम्हें मा के बारे में कह रहा था न, वो क्या है? अरे, सर्दी के मौसो में इतना पसीना? मौन्थी? क्या हुआ घबराई हुए हो? बूद बूद क्या? मैंने भूद देखे हैं भूद देखे हैं लगता है अचकल आप भूदों की कानिया सुन रही है, इसलिए आपको वहम हो गया तो वही डालिंग, हुट यह हूँ तुम्हारे साथ हूँ बूदी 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 को, मुझा आइड़े में बूद जा रहे है बूदृ काफिर Zust. क्या हो गया है तुम्हे? मुझे तो ना कोई गाड़ी देखी है, ना कोई भूद वो देखू मौटी क किदर? क्या हो गया है तुम्हे? तुम बागल हो गया वहां तो कुछ भी नहीं है मौटी, तुम नहीं कुछ नहीं देखा मुझे कुछ भी नहीं है मुझे क्या हो गया मॉंटी मुझे क्या हो गया तुम्हें आराम की जरूरत है राणी सहेबा आपके लिए इतनी ज्यादा गोलिया खान अच्छा नहीं है डॉक्टर साब आपको पहले ही मना कर चुके है आपके होटल की उपनी पर मॉंटी नहीं आ सका इसका जिम्हदार मैं नहीं हो सकता अगर आप असलियत जानना चाहते हैं तो खुछ चल कर देख लिए मेरा सोने का पंची आपके महल के बिंगने में किसकदर जगड़ा हुआ है यह सब आपकी कामनी देवी के कारणा में है यह सर देख रीटा मैंने तेरे को बोला था ना उसका इसी के साथ इसी के साथ चक कर चल रहा है देख के से हसाथ के बाते कर रहें दोनों मेरी सब तो देखा भी नहीं जाता तु बता क्या हो रहा है उसके लिए गाड़ी का दर्वाजा खोल दिया है फिर अभी वह उतर गई है फिर अभी वह अंदर जा रही है जाते चाते रुख गई है पॉन्टी उसके करीब जा रहा है अभी एक दुसरे को देख के हस रहे है अभी पिलर के पीछे चले गई है अभी कुछ नजर नहीं आ रहा तीना मुझे लगता है सब गड़बर है तीना आपने अभी तक अपनी जिंदगी और अपने पती के बार में कुछ नहीं बता रहा है हाला कि मुझे आपने प्रॉमिस दुकिया था मैं बताउंगी लेकन अभी नहीं क्यों पहले मुझे तुम पर पूरा अथवार तो हो जाए प्यार करने वाले अथवार का सेटफेकर नहीं मांगते देवी जी मांठी, मैं जानती हूँ के हम दोने एक दुसरे के बात करीब हाँ चुके है जो वहाचु कॉम मेनं कुछते साले भेवाप, बात मुझसे करता है, प्यार उस से करता एं गाने मेरे साथ कहता है दगे, ऑफयर नो को ढङरे में को वसी रा अफयर, इसमिलाना के वसी ए साले, में भात जाता हि तीना, तीना जाने दोर से मॉन्ती, ये दिन तु आना ही था तेखा आपने, अगर मैं इस लड़की से शादी करता तो मेरी जिंदे की तो बरबाद करती ये लड़की मैं जानती हूँ, मैं जानती हूँ, एक और और बच्ची में यही तो आ रखे मैं उल्दा क्यों मॉंडी बाबा, मॉंडी बाबा, गगब हो गया क्या हूँ, टीना शेहर चोड़कर जा रही है क्या बक्ति हो वही बक्वाल जो इस चिक्थी में लिगी है वो घर चोड़कर चली गई है, कभीर बाद्चा उसको जग़ जग़ तराश कर रहा मैं ये सद्मा बर्दाश नहीं कर सकती, कभीर चाचा मुझे डूरने की कोशिश मत करना, समझना टीना मर गई शे शरम पेगैरत, लैला की भती जी, चली थी इश्क में जान कवाने आपको नहीं मालम चाचा, वो राणी साहिबा के साथ कैसी कैसी बेशरमी बाते कर रहा था शप, भैरत, मैंने जिन्दगी भर घास नहीं काती है एक तो आजकल वो पहले ही परिशाना और उपर से तू उसे और परिशान कर रही किस के लिए परिशानी मुसाला का मीना अरे तेरे लिए और किस के लिए राणी साहिबा के पास ड्रामा करने के लिए उसे मैंने भेजा था राणी साहिबा के पास मेरा लाग और रुपया फथा हुआ है अब मॉन्टी और तेरी शादी के लिए रुपया चाहिए कि नहीं चाहिए। मेरी शादी। शादी। हो रही है। गुट। वेरी गुट। मेरी भी एक लड़की है। बिलकुल टीना जेशी। यूनो। मिस्टर मॉन्टी, हमने आपको यहाँ इसली बिलाया है वर्मा हाई स्कूल की सिल्वर चुबली फंक्शन के लिए हम एक charity show रखना चाहते हैं। अगर आप इसमें हिस्सा लेने तो मुझे पूरा यकीन है के लिए आए है मिस्टर बैप्तिस्ता। आहिस्ता। देखिए आप आईये और गाये और हमारी लड़कियों को भी सिखाये। हमारी लड़कियां बड़ी कलाकार हैं और मेरी भी एक लड़की है। और मिस्स कामिनी देवी इस तुलवचुबी फंक्शन की चीफकेस्ट होंगी। और उसी वक्त रवी वर्मा मेमोरियल हॉल का उदगातन भी करेंगी। रवी वर्मा मेमोरियल हॉल। मैं आउंगा इसमी साथ। I will come. Hello? Hello? Yes? मैं मिस्स कामिनी वर्मा बोल रही हूँ। Hello? मैं रवी वर्मा बोल रहा हूँ। रवी वर्मा? कौन रवी वर्मा? तुम्हारा पती, रवी वर्मा. What nonsense, कौन बोल रहा है? नजर सिना सही, आवाज से तु पहचानो डाले. मैं मॉंटी बोल रहा हूँ। क्या बक्वास कर रही हूँ reuse। मेरे पास कोई जबazon नहीं कामिनी की कानून समाज को मैं पता सकूँ कि तुमें मेरा खून केंथे था? म कामिनी क्ये वर्माथा तुमें मेरा खून किया था? Hello? Who? Who is this? मैं मॉंटी बोल रहा हूँ। कौन बोल रहा है हलो तुम्हारा बात बोल रहा है मौझी मौझी तुमने अब भी फोन क्या था मैंने कहा से में तो यहां हूं अपने आपको ऐसे खत्ला मत करो कामनी मैं पागल हो जाओंगे एक दिम्मेन पागल हो जाओंगे पागल हो जाओगी! पागल तो आप होई चुकी हैं, कामनी जी. तुम? हाँ हम, सर्जूडा के चम्चे. कहो, क्या कहना चम्चों को? सर्जूडा ने तुम्हें बुलाया है, इसी वक्त. किसलिए? उन्हें तुम्हारी हरकतों का अंदाजा हो चुका है. ये मेरी प्राइबट लाइफ, एड, you understand? सर्जूडा के चम्चों या चम्चियों की, कोई प्राइबट लाइफ नहीं होती, समझी? Get out! Get out of here! Get out of here, get out! Okay, चलो बॉला. मांटी, मुझे नहीं चाहिए, ये दौल उचाहरत. मैं खबरा गही हूँ इस जिद्गी से. Please, मुझे कहीं ले चलो, कहीं भी. लेकिन मुझे नहीं रहना इस महल में, please. ले जाओंगा, परसों ही ले जाओंगा. अपने घर, पंबई में. लेकिन आज क्यों नहीं, अभी क्यों नहीं? मैंने वर्मा हाई स्कूल के फंक्शन में गाने का वायदा किया है. बार मी जाए, वर्मा हाई स्कूल. इतने बरसों से तुम रानी सहेबा बनकर रही हो इस महल में. हर काम, इज़त और अपने ढंक से किया जाना चाहिए. उसी फंक्शन में मैंने अपनी मां और बहन को भी बुलवा है. तुम्हारी इज़त और मान देकर मां कितनी खुश होंगी. जब तुम वर्मा हाई स्कूल फंक्शन में मेरी मा को एक इज़त-दार होने वाली बहु के रूप में मिलोगी. सच? सच तो यह है कि मेरी मा ठीक हो गई है. बस दवा के साथ दूद पीगी तो बिलकुल ठीक हो जाएगी. लो, फिर दूद गिरा दिया ना? देखा, पिंकी, जब यह छोटा था ना, इसी तरह दूद गिराता था. मैंने कभी इसको नहीं डाटा और यह अब मुझे डाट रहा है. मैं कहां डाट रहा हूं, मैं तो सिर्व इतना कह रहा हूं कि मेरी मा जल्दी से ठीक हो जाए, ताकि मैं अपनी प्याली प्याली मा को वर्मा हाई स्कूल के फंक्शन में लेजा सकूँ. वर्मा हाई स्कूल? हाँ मा, वर्मा हाई स्कूल, हमारा स्कूल. कुछ देर बाद हम लोग उस फंक्शन में जाएंगे और तुम उस हॉल का घाटन करोगी. लोग मात तालिया बजाएंगे और हैरान होंगे कि Mrs. Shanta Prasad Varma की क्या आन बान शान है क्यों मा? जी तरहो मेता, जी तरहो और इसके बार हम अपने महर एन जाएंगे हाँ मा, उसके बार हम अपने भर में अपने घर में देखा मा, मेरा बेटा मुझसे कितना प्यार करता है और इस प्यार को तुने कितने साल दूर रखा अब वो आ गया है, अब काही को आशु बहाती है आखे हाँ, शायद तेरे पाउ धोना चाहती है आखे जी हाँ, मौन्टी, मौन्टी नाम है उसका सर सर, ये चक्कर वो नहीं है जो हम समयख रहे है ये चक्कर तो रभी वर्मा की जाइदाद ओके सर जोलियर, लेला, मजनू, शिरी और परहा इनका सच्चा इश्क जमाने को अब तक है याद याद, याद मुझे आ रहा है कैसे दिलबर का नाम जिसने धोका देकर नामे इश्क किया बढ़ना यही है साइवान कहानी प्यार की किसीने चान ली, किसीने चान थी एक हसीना थी, एक दिवाना था क्या उमर, क्या समा, क्या जमाना था एक हसीना थी, एक दिवाना था इवाना यह उमर, क्या समा, क्या समा, क्या समा एक दिन वो मिले, रोज मिरने लगे फिर महबत हुई, बस प्यामत हुई हो गए तुम कहा, सुनके ये दास्ता लोग हैरान है, क्योंकि अंजान है इश्क की हो गली, बात जिसकी जनी उस गली में, मेरा आना जाना था एक खसीना थी, एक दिवाना था क्या उमर थी, क्या समा था, क्या जमाना था एक खसीना थी, एक दिवाना था उस हसी ने कहा उस हसी ने कहा सुनो जाने वफा, ये पलक ये गुमी तेरे मिन कुछ नहीं तुछ पे मलती हूँ मैं, प्यार कलती हूँ मैं बात कुछ और थी, वो नजर चोर थी उसके दिल में चुपी, चाहल का रती थी त्यार का तो फकत एक बहाना था एक हसीना थी, एक दिवाना था क्या उमर थी, क्या समा था, क्या जमाना था जित वसीना थी, एक दिवाना था बेवफा यार ने अपने महबूब से ऐसा धोका किया ऐसा धोका किया जहर उसको दिया जहर लूका किया मर गया वो जवा मर गया वो जवा अब सुनो दास्ता जन्न लेके कही धिर वो पहुचा ही शक्ल अंजान की अक्ल है राजी सामना जब हुआ सामना जब हुआ फिर रही सब हुआ उतना ये खर्ग था उतना ये खर्ग था सामना जब हुआ प्रग था जब हुआ प्रग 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 था जब हुआ सामना जब हुआ सामना जब हुआ अ targeting कर दो दो बादो लुटके दो उड़ता है ताल कर दो प्र बार कर दो सिर्ड़ता है क्यों चार तो स्टोंडि़ है कर दो मोई कान हो तूम कौन हो? मैंने पूचाए कौन हो तूम तूम मौनती नहीं यह जुद है तू का है तुम्रा भी वरमा नही हो सकते तुम्रा भी वरमा का भी नही हो सकते आपने ठीक पहचाना रानी सहभा मुझे गौर से देखिए मैं ही रवी वर्मा हूँ आज शांता प्रसाद की बहुरानी इस शहर की महारानी और सर चूडा की नौक रानी देख गौर से देख गौर से देख इस कुद्रत के करिश्मे को रवी वर्मा की शकल तु नहीं, लेकिन आत्मा वही है वही रवी वर्मा जिसको एकिस बरस पहले काली मंदिर के सामने तुमने जीप के टायर के नीचे कुचल दिया था वोही रवी वर्मा जिसने तुम्हें प्यार के बद्ले प्यार दिया, नाम, दौलच, औरत, सब कुछ, लेकिन तुम, तुमने क्या दिया। सिर्फ औरत साथ के नाम को बद्नामी। और अब अब तुम्हारा ये किस बरस का राजपाट खतम होता है। ये घर तुम्हारा नहीं है कामनी, ये घर है शांता प्रसाद का, उसके बेटे रवी वर्मा का, रवी वर्मा की बूड़ी मा का, जो आज खुद परसो बात इस घर में थोड़ा से अराम करने आ रही है। रवी, हम अपने घर आ गे ना। ये घर, ये घर है रवी वर्मा की उस बहन का, जिसने अपने जवानी के सुनहेरे दिन बिता दिये अपनी बूड़ी मार बच्चों को दो वक्ती रोटी दिने में। आज वो अपने भाई की घर आ रही है अपना हक मंगने। कामली देवी, ये घर है वर्मा खांदान का, वर्मा खांदान के उन चिरागों का, जिनको अंधेरों के सवार कुछ में नहीं मिला। आज वो अपने घर में आ रहे हैं, अपने महल में आ रहे हैं, एक नई रोश्टी देखने के लिए। है कोई सबूत तुम्हारे पास के तुम इंकार कर सको के तुमने रही वर्मा का खून नहीं किया। है कोई सबूत तुम्हारे पास के तुमने उसकी बेसहारा माउर बेहन को, लोगों के फर्श और बर्तन साफ करने के लेख सा तुमने रवी वर्मा का ठीक रगिता है बोलो तुमने किया है तुमने कीыт, द stitch बोलोू!! पोलो, तो में कुर्गीया." मतलो! मतलो! Therefore, यह दोल् कानल! मतलो! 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 कभीरा देख लिया एस्टी साहब चोर ही मचाय शोर अरे मैडम रानी साहबा अल्ला की लाथी में आवाज नहीं होती लेकिन जब वो पड़ती है तो हाई हाई कभी चाचा कभी चाचा ये पिस्टिल असली है इसमें गोली है तो अब पता चला के परदेशी अंग्रेज हमारे देश में कैसे गुसाए प्रॉक्सी एक बार मैंने तुम्हे पहले भी बताया था के मुसल्मान के हाँ परवरिश हिंदूं से दोस्ती और अंग्रेजों के शौक वही हैं मेरे लेकिन एक इंडियन होने के नाते मैं अंग्रेजों का राज नहीं होने दूँगा यहां अंडर्स्टैंड सर जूडा का कहना है कि कामनी देवी को हमारे हवाले कर दिया जाए वे अपने गूंगे बास से कहो के जिसकी जबान कटी हो उसे अपनी जीब बाहर नहीं निकालनी चाहिए कभीरा अपनी बेटी की कुर्बानी दे देगा लेकिन वर्मा नहीं कभीरा नहीं इस कमीनी के लिए टीना की कुर्बानी बेवकुफी होगी जुडा, कामणी को हम तुम्हारे हावाले कर सकते हैं. शर्त ये है कि तुम तीना हमारे हावाले करो. हमें मनजूर है, उधर से एक क Champ चामणी चलेगी, इधर से एक कदम तीना चलेगी. लेकिन जरा से भी हरकत हुई, तो फिर गूलिया चलेगी. कुछी, चीना को छोर्दो मेरी सौत अरे सर्जूटा, तेरा पाना फूटा कानपुर के जूते दे रहे हैं सजा पहनने से जादा खाने में आएगा मजा कि कुछी ओियूग अis कुछी जादगी चीना वया बया बया! मा, तर्वाज़ खोलो, तर्वाज़ खोलो आग रगा दो तर्वाज़ खोलो कभीरा, तुम मेरी फिकर ना करो, मार पिंकी बार गई, तुम उने बचाओ लेकिन कभीरा तुम ऐसे जाओ, तुम जाओ, जाओ तुम जाओ करो जयाओ तुम जयाओ मा, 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 मा! नानी यर्म हो करिमेद पंदे ! इदावा भाड्यो के लगा प्याओ प्चू कर दोखने लो Ne항 ! Vicki ! Vicki ! Vicki ! Vicki ! Vicki ! याई! कमी ला? बंच चेंच जेंच कमी लाई वाईया, देखो, मौ कामने भागी जा रही है तो मांको देखो वाईया, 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 वाईया लगता है कि वो आरत पागल हो गई है कि वो आरत पागल है हुआएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए कि अज़िए पेटा तुम लोग जल्दी वापसा नहां हां हां मार देख पेटा इस वक्त धोका नहीं देना है मा, हाव विलकम जल्दी चलो ना मॉंटी अभी तुमें कश्मीर जाना है, हानीमून देखना है सुना है बहा का हनीमून बड़ा मज़दा हो क्या कहा यह पेटी चलो बेटी, तुमें अस्टेशन तक छोडा लो psychology जादी तुमेंवे तक शाद्स जादी आदेख, Θब चुमेड प। मैं सोला बरसकी, मैं सत्रा बरसका